राजसरकार की OBC अरेक्षिन की बारे में मैंने सुप्रेम कोर्ट में मद्स्ताई आचिका दायर की है इस महीने की 19 तारी को मद्स्ताई आचिका पर सुन्वाई होगी उमीद है कि सुप्रेम कोर्ट से OBC समधाय को न्याय मिलेगा ऐसा वक्तव्य विधायक चंद्रशेखर बावन को ये नहीं किया इस दोरान उनने कहा कि राजसरकार ने दो साल से टाइम पास किया राजसरकार OBC सीटों पर अमेर लोगों को चुनाव लड़ने की अनुबती देने की युजनाब बना रहे है उन्होंने आरोप लगाया कि राजसरकार ने जान बूझकर गलत अध्यादेश चारी किया है और इस अध्यादेश में 1000 तृटिया है ये तो तिरा बारा 2019 का सुप्रिम कोट का निकालाया था चार मार्ट 2019 का सुप्रिम कोट का निकालाया था तभी कहा था तभी करना था सरकार ने लेकिन दो साल सरकार ने फुटबॉल किया जान बूझकर OBC आरक्षन नहीं दिया जानबुच के empirical data नहीं बनाया किंद्र सरकाल का data चाहिए करके जूट बात महाराश की जनता को बता रहे थे आकरिये सरकार ने मानने कर लिया कि empirical data राज्य सरकार को तैयर करना पड़ता है हम बार-बार कहे रहे थे कि empirical data जो ट्यार करना पड़ता है वो राज्य सरकार की जवाब दरी क्योंकि यह election state election commission के अंदर में आने वाली election है और वो राज्य सरकार के स्तुराज्य सोचता है है local bodies है इसलिए 2021 के आदार पर आग का data त्यार करना चाहिए यह बार-बार कहे रहे थे लेकिन केंद्र के उपर बार-बार बोल कर हमारे सरकार के वो भी सी चिंद तक नेता लोग केंद्र सरकार की बात करके वो भी सी जनता को मुर्ग बना रहे थे जूट बोल रहे थे अब उन्होंने लेट कहा लेकिन कहा है कि हम लोग अभी इंपेरिकल डेटा त्यार करते हैं तो ठीक है हम सुप्रीम कोड को मिंति किये हैं कि आने वाले तीन मैने तक चार मैने तक इस सरकार को समय clock करें लोग उन्टिश तारिक का निकाला है कि हम लोग प्रभाग रच्ना भीण ओबी से करेंगे भीण हूब हो ब्सक्राइब करते हैं यह जो परिव यह बहुदी हमने डिमान की है